और क्या हालचाल भाई लोग, तो स्वागत है नए वीडियो में। तो आज के वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि मैं बात करने जा रहा हूँ इंडियन मेंस football team के बारे में, जो कि इस सीजन कितने मैच खेलेगी। मैं 2023-24 के बारे में बात करूंगा। सबको पता है कि 2022 में इंडिया का प्रदर्शन बहुत ही खराब रहा। इंडिया ने छह इंटरनेशनल फ्रेंडली खेले थे, तीन जीते हुए हैं, दो हारे हुए हैं और एक ड्रॉ करा हुआ। टू बी ऑनेस्ट ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट नहीं है, सबको पता है कि सही रिजल्ट नहीं है, लेकिन 2023 काफ़ी धमाकेदार स्टाइल में स्टार्ट हुआ और बहुत सारे मैचेस लाइन में लगे हुए हैं। अगर तुम मेरी बात मानो तो इंडिया ज़्यादा से ज़्यादा इस साल 21 इंटरनेशनल फ्रेंडली मैच खेल सकता है। जो कंट्री केवल छः खेला है उसको 21 मैच खेल सकता है। मैं तुम्हें एक्सप्लेन कर दूंगा कैसे 21 मैच बोल रहा हूं मैं। 21 मैच में ज़्यादा से ज़्यादा बोल रहा हूं, कम से कम तो 15 मैच तो खेलेगा ही खेलेगा। 15 मैच तो कंफर्म है कि इंडिया इंटरनेशनल मैच खेलने जा रहा है। तो अपन पहले स्टार्ट करते हैं मार्च महीने में। मार्च महीने में हमने दो गेम खेल चुके जो कि हीरो ट्राई नेशन में हुआ था, हमने किर्गिस्तान को हराया था, हमने म्यांमार को हराया था, दो मैच वहां से। अब हम आ जाते हैं जून के टाइम पे। जून के टाइम पे इंटर कॉन्टिनेंटल कप होगा। सबको पता है कि इंटर कॉन्टिनेंटल कप हो रहा है, हर साल प्लान है कि हर साल किया जाएगा, बीच में कुछ गैप हो गया था, लेकिन इस साल इंटर कॉन्टिनेंटल कप होने जा रहा है। इंटर कॉन्टिनेंटल कप में चार कंट्रीज रहेंगे जो कि इंडिया ही होस्ट करेगा, इंडिया के इंडिया ही कराता है ये। चार कंट्रीज खेलेंगे, तीन कॉन्फेडरेशन से, मतलब तीन कॉन्फेडरेशन से मतलब एक एक कंट्री एशिया से होगी जो कि इंडिया को होगी, एक कंट्री दूसरे कॉन्टिनेंट से होगी, अफ्रीका से हो सकती है, और भी कॉनकैफ कैफ से हो सकती है, तो अलग अलग कॉन्फेडरेशन से, यूरोप से हो सकती है, मतलब जो जो इंडिया का जहां जहां से हो सके वहां से बुला सकती है। तो कुल मिलाकर चार कंट्री होगी इंक्लूडिंग इंडिया। तो वहां पे तीन मैच खेलेंगे, ये होगा जून में, आठ और अट्ठारह जून के बीच में। तो वहां पे ना तीन, तुम तीन काउंट कर लो, कम से कम तीन मैच तो खेलेगा ही, क्योंकि जब इंडिया का तीन मैच खेलना है, अगर टॉप टू पे फिनिश करेगा तो फाइनल भी खेलेगा, तो ज्यादा से ज्यादा चार मैच खेलेगा, कम से कम तीन। तो हमने हीरो ट्राई नेशन में काउंट कर लिया कि दो मैच वहां से, तीन मैच तो कम से कम यहाँ से ले लो कि तीन मैच तो खेलना ही है। अगर टॉप टू पे फिनिश नहीं करा तब भी तीन मैच तो खेलेगा ही। एक हमारे पास इंटर कॉन्टिनेंटल का एक एक्स्ट्रा मैच, अगर हम फाइनल में पहुंचते हैं तो, अगर टॉप टू में फिनिश करते हैं तो फाइनल भी खेलेंगे, तो चार हो जाएगा। तो जून के टाइम पे हम तीन मैच और काउंट कर लिया, कुल मिलाकर हमारे पास कितना हो गया, पांच। अब हम आते हैं जुलाई के टाइम पे, 21 जून और 3 जुलाई के बीच में सैफ चैंपियनशिप होगा जो कि साउथ ईस्ट एशिया का होता है। और सैफ में भी हम कम से कम दो मैच तो खेलेंगे ही, क्योंकि एक ग्रुप बटेगा, ग्रुप में मोस्ट प्रोबेबली तीन तीन का ग्रुप बटता है, छह कंट्रीज खेलती हैं, तो तीन तीन का बटेगा, तो दो मैच तो खेलेगा ही। अगर टॉप पे फिनिश करेगा तो ऑब्वियसली फिर सेमीफाइनल में जाएंगे, फाइनल में जाएंगे, तो दो मैच तो कम से कम खेलेंगे ही। तो हमने हीरो ट्राई नेशन में दो मैच खेला, फिर हम इंटर कॉन्टिनेंटल में कम से कम तीन मैच खेले, ज़्यादा से ज़्यादा चार खेल सकते हैं, और फिर सैफ में भी कम से कम दो मैच तो खेलेंगे ही। तो कितना हो गया, तीन दो पाँच दो सात, और ज़्यादा से ज़्यादा दो मैच और खेल सकते हैं, क्योंकि अगर हम टॉप पे फिनिश करेंगे तो हम सेमीफाइनल में जाएंगे, फिर फाइनल दो मैच और, तो ज़्यादा से ज़्यादा हम कितने मैच खेल सकते हैं सैफ में, चार, कम से कम दो, तो हमारे पास कितने हो गए कम से कम अब दो ट्राई नेशन खेल चुके, तीन इंटरकॉन्टिनेंटल हो गया और दो हमारे पास सैफ हो गया। अब हमारे पास कुल मिला कितना हो गया? सेवन। अब हम आते हैं किंग्स कप। किंग्स कप जो थाईलैंड में होने जा रहा है और थाईलैंड ने इंडिया को इस बार इनवाइट करा है, तो तीन देश उसमें खेलते हैं, तो दो मैच तो खेलेंगे खेलेंगे और ये होगा सितंबर में होगा। एक मैच सात सितंबर को खेलेगा इंडिया और दूसरा एक दस सितंबर को, तो दो मैच वहां हो गए। सात दो कितने हो गए? नौ। अब आता है एशियन गेम 2023 में एशियन गेम भी होने जा रहा है, जो कि 2022 में होना था, कोविड की वजह से 2023 में होने जा रहा है। और एशियन गेम में इंडिया कम से कम तीन मैच खेलेगा ही खेलेगा। ग्रुप स्टेजेस जिस तरीके से बटेंगे, जिस तरीके से मैंने देखा एशियन गेम में ग्रुप बढ़ते हैं, कम से कम तीन मैच तो खेलेगा ही। ग्रुप में ऐसा भी हो सकता है कि पांच कंट्री हो सकती है, तो चार मैच भी खेल सकता है, लेकिन तीन मैच तो खेलेगा ही। चार का ग्रुप तो बटेगा, तीन मैच वहां से हो गया। अब नौ, तीन मैच यहां से हो गया, तो कितना हो गया तुम्हारे पास? बारह। बारह मैच हो गए, कम से कम बारह मैच तो खेलेंगे। फिर एक हो गया मेडरका कप, जो कि मलेशिया होस्ट कर रहा है और इंडिया को बुलाया गया वहां पे, जो कि होगा अक्टूबर में। एशियन गेम्स होगा तेईस सितंबर से लेकर आठ अक्टूबर के बीच में, और जो मेडरका कप होगा वो फिर अक्टूबर में होगा, एक चौदह अक्टूबर का मैच होगा, एक सत्रह, वहां पे दो मैच तो खेलेगा। कुल मिला कितने हो गए? पंद्रह गेम, पंद्रह तो मस्ट ही खेलेंगे। दो हो गया हीरो ट्राई नेशन से, तीन हो गया इंटरकॉन्टिनेंटल से, हो गए पांच, सैफ में हो गया दो सात, किंग्स कप में हो गया दो सात दो नौ, एशियन गेम्स में कम से कम तीन गेम्स तो खेलेगा तो हो गया बारह, और दो गेम मेडरका कप में हो गया पंद्रह। अब मैंने इक्कीस कैसे बता दिया? अब इक्कीस मैंने इसलिए बता दिया कि इंटरकॉन्टिनेंटल अगर टॉप टू में फिनिश करेगा तो एक एक्स्ट्रा मैच मिल गया वहां से, पंद्रह एक सोलह, क्योंकि फाइनल खेलना पड़ेगा जो टॉप टू फिनिश करेगा। फिर उसके आगे सैफ, अगर सैफ में हम जो ग्रुप बटेंगे उसमें टॉप टू में फिनिश करेंगे तो फिर हम सेमीफाइनल खेलेंगे, सेमीफाइनल खेलेंगे, अगर सेमीफाइनल खेलेंगे, सेमीफाइनल में जीते फिर फाइनल भी खेलेंगे, दो मैच एक्स्ट्रा हो गया। अब सोलह दो अट्ठारह हो गए। अब आ जाओ तुम एशियन गेम्स में। अगर एशियन गेम्स में हम टॉप में फिनिश करते हैं, ग्रुप स्टेज से अगले अगले वाले में जाते हैं, क्वार्टर फाइनल में जाते हैं, तो फिर हम क्वार्टर फाइनल खेलेंगे, हम क्वार्टर फाइनल जीत गए तो फिर सेमीफाइनल भी खेलेंगे, सेमीफाइनल भी जीत गए तो फिर हम फाइनल खेलेंगे, तो तीन गेम वहां से, कुल गेम कितनी हो गया वहां से एक्स्ट्रा और हमारे पास कुल में हो गया इक्कीस। अगर सब कुछ बढ़िया रहा, सब कुछ बढ़िया रहा, हम शानदार परफॉर्म करें, हम एशियन गेम्स के फाइनल पहुंच गए, फाइनल जीत गए, तो कुल मिलाकर इक्कीस गेम खेल सकते हैं। और ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है कि एक कैलेंडर ईयर में इंडिया इंटरनेशनल मैच खेले इक्कीस, उसके लिए हमें शानदार परफॉर्म करना पड़ेगा। अगर हमने कुछ भी नहीं करा, एकदम ही खराब परफॉर्म करे, फिर भी हम पंद्रह गेम खेलने जा रहे हैं, तो शायद तुम्हें समझ में आ गया कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मतलब तुम्हें क्लियर हो गया कैसे इंडिया इतने सारे गेम्स खेलने जा रहे हैं और कोई भी कहीं से कोलाइड नहीं कर रहा, सारे जो डेट्स एकदम सही है, मतलब जल्दी जल्दी एकदम, मतलब डेट्स एकदम सही है। अगर एक खत्म हो रहा दूसरा स्टार्ट हो रहा, दूसरा खत्म हो रहा तीसरा स्टार्ट हो रहा, तो डेट्स एकदम सही है। और और ये बहुत अच्छी बात है। और पहले ही मंथ में 2024 में तो हमें पता है कि क्या होने जा रहा है, AFC Asia cup. AFC Asia cup के प्रिपरेशन के लिए इतने मैच बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पे शानदार परफॉर्म करो, एएफसी एशिया कप में शानदार परफॉर्म करो। सपने तो हैं ही भाई कि इंडिया क्वालिफाई करे फीफा वर्ल्ड कप में। अगर हम बढ़िया परफॉर्म करते हैं हमारे पास चांस है और हम बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया इतने सारे मैचेस खेलने में। तो तुम्हारा क्या थॉट है, तुम्हें क्या लगता है कितना सक्सेसफुल होने जा रहा है? हमने स्टार्ट भी बहुत अच्छा करा, जैसे भी जीते हैं मैच, लेकिन हमने जीता है, किर्गिस्तान को हराया, हमने म्यांमार को हराया। तुम्हें क्या लगता है कि हम कहाँ तक जाने वाले हैं और हमारा कितना अच्छा प्रिपरेशन होगा एएफसी एशिया कप से पहले, और हम क्या एशियन गेम्स में इस बार अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं? क्योंकि सबको पता है कि इंडियन अपने गोल्डन ईरा में दो बार गोल्ड मेडल जीता हुआ है, तीसरा भी आज बहुत बड़ी बात है वो। <laughs> फिर भी होप तो कर ही सकते हैं ना। तो कम से कम पंद्रह गेम, ज्यादा से ज्यादा इक्कीस game, hope for the best कि इक्कीस गेम खेले और एएफसी एशिया कप दो हज़ार चौबीस के लिए शानदार प्रिपरेशन और वहां भी जाकर शानदार परफॉर्म करे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।